प्रश्न संख्या छः, समीकरण दो एक्स प्लस वाई माइनस तीन बराबर शून्य का आलेख खींचें। आलेख अक्षों को किन बिंदुओं पर काटती है, चित्र में दिखाएं। तो प्रश्न छः, तो कह रहा है समीकरण दिया हुआ है दो एक्स प्लस वाई माइनस तीन बराबर शून्य, ठीक है। तो इसका आलेख खींचना है। अब तो पहले इसको इस तरह से लिख लेते हैं, y बराबर क्या हो जाएगा, तो y बराबर हो जाएगा तीन माइनस दो एक्स, तीन को इधर लाएंगे, माइनस तीन को इधर लाएंगे, माइनस तीन है बायां तरफ तो दायां तरफ आएगा तो प्लस तीन, यानी तीन लिख लेंगे, प्लस ये प्लस दो एक्स है तो दो एक्स को इधर लाएंगे तो माइनस दो एक्स, ठीक है। तो y बराबर क्या हो गया, तीन माइनस दो एक्स। अब एक्स और y का मान निकाल लेंगे आसानी से। तो तो अगर x बराबर एक रखते हैं, अगर x बराबर एक रखेंगे तो y बराबर कितना आ जाएगा, तो देखिए x गुना में है तो दो गुना एक एक, तो तीन में से माफ कीजिएगा दो गुना एक दो, ठीक है। x बराबर अगर एक रखेंगे तो दो गुना एक दो, तो तीन में से दो गया, तो तीन में से दो गया एक, तो x बराबर एक रखेंगे तो y बराबर भी दो आए, y बराबर भी एक ही होगा, ठीक है। इस तरह से देखिए तीन माइनस दो गुना एक, x बराबर एक रखने पे इस तरह से लिख लेंगे तो तीन माइनस दो यानी तीन में से दो गया तो एक, तो y बराबर कितना आ गया, y बराबर एक। अगर x बराबर एक रखें तो y बराबर भी एक आएगा। अगर x बराबर दो रखते हैं तो कितना आ जाएगा, अगर x बराबर दो रखेंगे तो, तो माइनस दो गुना दो माइनस चार, तो तीन माइनस चार हो जाएगा माइनस एक, ठीक है। तो अगर x बराबर दो रखेंगे तो y बराबर आ जाएगा माइनस एक, तो तीन माइनस दो गुना कितना, x बराबर दो रख रहे हैं तो देखिए x के जगह पे दो रखे हैं तो तीन माइनस चार यानी कितना आ गया माइनस एक, तो y बराबर माइनस एक। अब इसका रेखा चित्र पहले खींचेंगे, उसके बाद पता चलेगा कि आलेख अक्षों को किन बिंदुओं पर काटती है, ठीक है। यानी जो आलेख खिंचाएगा वह आलेख एक्स अक्ष और वाई अक्ष को किन बिंदुओं पे काटती है। तो पहले आलेख खींच लेते हैं। तो पहले ग्राफ कॉपी लेंगे और एक्स अक्ष और वाई अक्ष पहले बनाएंगे इस पे।
तो ये हो गया एक्स अक्ष, यहाँ पे ओ लिखेंगे और यहाँ पे एक्स डैश, ठीक है। ये है बाई अक्ष, तो यहाँ पे बाई और यहाँ पे लिखेंगे बाई डैश, ठीक है। अब इधर होता है धनात्मक संख्या, तो एक दो, इधर होता है ऋणात्मक, ठीक है। और बाई अक्ष पे इधर होता है धनात्मक संख्या, तो एक दो, और इधर लिख लेंगे, इधर ऋणात्मक होता है नीचे मूल बिंदु के नीचे बाई अक्ष पे माइनस एक माइनस दो, और इस तरफ भी लिख लेंगे, देखिए माइनस एक माइनस दो, तो इतना ही लिख लेंगे, ज़्यादा लिखने का जरूरत नहीं है क्योंकि इतना ही से जो भी पूछ रहा है वह पता चल जाएगा। तो x बराबर एक, तो x अक्ष पे एक यहाँ पे है और बाई अक्ष पे देखिए x के जगह पे x का मान एक रखे थे तो y का मान भी एक आया था, तो x अक्ष पे एक देखना और y का y के बाई अक्ष पे भी एक, तो यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पे मिल रहा है, तो यहाँ पे लिख लेंगे एक कॉमा एक, एक कॉमा एक, ठीक है। अब एक्स अक्ष पे दो, एक्स अक्ष पे दो, तो बाई अक्ष पे कितना माइनस एक, तो यहाँ पे मिलेगा, देखिए एक्स अक्ष पे दो और बाई अक्ष पे माइनस एक, तो यहाँ पे तो लिख लेना है दो कॉमा माइनस एक, दो कॉमा माइनस एक, इस तरह से, ठीक है। अब इसको मिलाना है, देखिए दोनों बिंदु के सामने इसको मिला देना है। इस तरह से, ठीक है। तो प्रश्न में पूछ रहा है कि आलेख जो है अक्षों को किन बिंदुओं पर काटती है, तो देखिए एक अक्ष पे किन बिंदु पे काट रहा है, यहाँ पे एक और दो के बीच में काट रहा है, तो एक और दो को बीच में यानी तीन बटा दो कहेंगे, एक और दो के बीच में यानी एक दशमलव पाँच, तो एक दशमलव पाँच को तीन बटा दो यानी तीन का आधा, एक और दो के बीच में क्या हुआ डेढ़, डेढ़ क्या होता है तीन का आधा, तो तीन बटा दो यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या है तीन बटा दो, तो यहाँ पे लिख लेंगे तीन बटा दो कॉमा शून्य, ठीक है, तीन बटा दो कॉमा शून्य, क्योंकि एक्स अक्ष पे तीन बटा दो है और बाई अक्ष, तो बाई अक्ष यहाँ पे क्या है, शून्य है। देखिए बाई अक्ष के सामने बाई अक्ष, बाई अक्ष का रेखा ये हुआ जो ऊर्ध्वाधर रेखा है। तो एक्स अक्ष पे अगर कोई भी बिंदु हो तो बाई अक्ष, बाई का निर्देशांक शून्य होता है, तो तीन बटा दो कॉमा शून्य लिखेंगे, क्योंकि बाई अक्ष यहाँ पे शून्य है एक्स अक्ष पे, तो तीन बटा दो कॉमा शून्य यानी एक्स अक्ष को तीन बटा दो कॉमा शून्य पे काट रहा है, और बाई अक्ष को देखिए बाई अक्ष को तीन, तीन पे काट रहा है, तो यहाँ पे निर्देशांक क्या हुआ, एक्स अक्ष शून्य हुआ, एक्स अक्ष यहाँ पे शून्य हुआ, तो शून्य कॉमा तीन लिख लेंगे इस बिंदु को, क्योंकि बाई अक्ष पे एक्स का निर्देशांक शून्य होता है, तो शून्य कॉमा तीन लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे एक्स अक्ष यहाँ पे देखिए शून्य के सामने है, ठीक है, तो शून्य कॉमा तीन लिखेंगे, बाई अक्ष वाला बाद में लिखते हैं और शून्य एक्स अक्ष वाला पहले, तो बाई अक्ष को शून्य कॉमा तीन पर काटता है, ठीक है, तो इसको हम लिख देते हैं, देखिए कैसे लिखना है। तो पहले इस तरह से आलेख खींच लेंगे, तो लिखेंगे यहाँ पे यह आलेख, यह आलेख एक्स अक्ष को तीन बटा दो कॉमा शून्य और बाई अक्ष, बाई अक्ष को एक्स अक्ष को तीन बटा दो कॉमा शून्य और बाई अक्ष को शून्य कॉमा तीन, शून्य कॉमा तीन पर काटता है, ठीक है। यह आलेख एक्स अक्ष को तीन बटा दो कॉमा शून्य और बाई अक्ष को शून्य कॉमा तीन पर काटता है, इस तरह से लिख देंगे, ठीक है।